मृत्यू जीवन का परमसत्य है जिसे कोई नहीं टाल सकता। इसे सही तरीके से करना चाहिए। आईए। अब जानते हैं कि दाह संसकार क्यों करना चाहिए। अगनी वायू और आकाश रूपी पंचे तत्वों से बना है अंतिम संसकार के बाद ये सभी पांच तत्व जहां से आये थे वहां लोट जाते हैं और मनुश्री का ये जन्म समाप्त हो जाता है ऐसा भी माना गया है कि जिन व्यक्ति का अंतिम संसकार नहीं किया जाता है तो उसे मुक्ती प्राप्त नहीं होती हिंदू धर्म में साधू को समाधी दी जाती है ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि साधू के द्वारा ध्यान और साधना किये जाते हैं जिससे वे शरीर में एक विशेश उर्जा लिये हुए होते हैं इसलिए ऐसा करके उनकी शारिरिक उर्जा को प्रकृतिक रूप से प्रकृति में समाहित होने दिया जाता है। लिए किया जाता है ताकि यदि उसके अपने शरीर के प्रती मोह बचा हो तो वह छूट जाए। पूरी तरह विदाई होने से मनशी की आत्मा को देह और मन के बंधन से मुक्ति मिलती है। जिसके बाद वह अपने अगले जन्म की यात्रा पर निकल पड़ता है। दाह संसकार की पूर्ण विदी सही तरीके से नहीं करने पर मृतक की आत्मा भटकती रहती है या वह प्रेत यूनी धारन कर लेती है। इसलिए उचित वेदिक तरीके से अर्थी, शव्यात्रा, दाह और श्रात की नियमों का पालन करना आवश्यक है। दाह के बाद मृतक की अस्थिया जमा की जाती है। और उसे किसी पवित्र नदी में आम तोर पर गंगा में विसर्जित किया जाता है। इसके बाद 13 दिनों तक शात कर्म किया जाता है। बाद में गया में जाकर पिंडदान की प्रक्रिया पूरी करते हैं। इससे आत्मा को शांती प्राप्त होती है। सूरियास्त के बाद अंतिम संसकार। हिंदु धर्म में शास्त्रों के अनुसार सूरियास्त के बाद शरीर का अंतिम संसकार नहीं किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति की मृत्यू शाम को या रात को होती है तो उसका दाह संसकार अगले दिन किया जाता है। यदि सूर्यास्त के बाद अंतिम संसकार किया जाता है तो इससे मृतक को बाद में नुकसान होता है और नए जन्म में उसका एक अंग शती ग्रस्त हो सकता है। दा संसकार के बाद पिंड़दान क्यों जरूरी होता है। फिर बर्सी मनाई जाती है फिर मृतक को पिंडदान दिया जाता है पिंडदान के लिए लोग गया जाते हैं ये वही जगा है जहां सीता मा ने दशरजी का पिंडदान दिया था वेग्यानिक कहते हैं कि मृत मनुष्य का दिमाग तीन दिन तक सक्रिय रहता है साथ ही हिंदु धर्म के अनुसार जादा से जादा व्यक्ति की चेतना तीन दिन में लुक्त होकर नया जन्म ले लेती है और यदि कोई बहुत ही स्मृतिवान है तो वह तेरा दिन में दूसरा जन्म ले लेता है यदि कोई और भी जादा सम्रतिवान हो तो वर्ष भर लग जाता है लेकिन तब तक वो पित्रों में शामिल हो जाता है जिसके बाद उस विक्ति की मुक्ति हेतु पिंड़दान किया जाता है गरूर पुरान के अनुसार पिंड़दान आवश्यक होता है गरूर पुरान कहता है कि इस समय परीचित और रिष्टिदारों को मुरतक के घर पर अनाज, फल, वस्त्र और दूसरी सामगरी लेकर जाना चाहिए ऐसा करने से मृतक के परिवार के साथ रहकर समय बिताने से तथा साथ में साधा भोजन पकाने खाने से उनका दुख कम होता है और वे सारे गम बुलाकर वापस से जीवन की काम में लग जाते हैं अभी तक बताई गई बातों से पता लगता है कि दाह संसकार बहुत जरूरी है और इसे उचित तरीके से अवश्य करना चाहिए तभी जीव को अगले जन्म लेने में कोई कश्ट नहीं होगा गरूर पुरान की ये सभी बाते हमें बहुत ही सीख देती है ओम नमस्शिवाए